नमस्कार दोस्तों, Divya GYAAN के YouTube channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा और आप देख रहे हैं हमारी lt पर आधारित विशेष सीरीज शिक्षण अभिरुचि, जिसका आज का टॉपिक है विचार संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण। तो संप्रेषण के दो भाग हमने पढ़ने हैं, विचार संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण। तो इससे संबंधित हम यहाँ पर 30 प्रश्न करने वाले हैं और ये 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाले हैं, क्योंकि छोटा सा टॉपिक है। संप्रेषण अपने आप में एक बड़ा टॉपिक होता है, लेकिन हमने संप्रेषण नहीं पढ़ना है, यहाँ सिर्फ विचार संप्रेषण, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण पढ़ना है। तो इससे संबंधित हम 30 क्वेश्चन करेंगे इस सेशन में। उम्मीद करता हूँ आपको ये लाभदायक सिद्ध होगा आपके लिए। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, जो हमारा ड्रेस कोड होता है, हमारा ड्रेस कोड डॉट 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 संचार का एक उदाहरण है। तो किस प्रकार के संचार का उदाहरण है हमारा ड्रेस कोड? तो देखिए, मौखिक है, अशाब्दिक है, लिखा हुआ है, बोले जाने वाला है। तो जो हमारा ड्रेस कोड होता है वो एक प्रकार का अशाब्दिक संचार का उदाहरण होता है, क्योंकि जो हमारा ड्रेसिंग सेंस होता है ये भी बहुत चीज़ें कहता है, बहुत चीज़ें शो करता है। तो जिस तरीके से आपने ड्रेस पहनी होती है तो वो भी एक मैसेज देता है सामने वाले को या बच्चों को एक मैसेज देता है आपके बारे में, आपके व्यक्तित्व के बारे में। इसी प्रकार प्रेषक के संदेश की प्रतिक्रिया को डॉट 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 कहा जाता है। जो प्रेषक यानी जो भेजने वाला होता है, संदेश को भेजने वाला, उसे प्रेषक कहते हैं। उस प्रेषक के संदेश की प्रतिक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है खाद्य बैंक है, प्रतिक्रिया है, भोजन है, पीछे। तो ये इसे कहा जाता है प्रतिक्रिया ही कहा जाता है। ठीक, प्रेषक के संदेश की प्रतिक्रिया को प्रतिक्रिया ही कहते हैं। यानी कि जो आपने एक नियम भी सुना होगा क्रिया प्रतिक्रिया का, तो अगर भेजने वाला प्रतिक्रिया कर रहा है तो कहने का मतलब अपने आप में एक प्रकार का रिस्पॉन्स है, तो उसके विपक्ष में भी आप क्या करते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं। इसी प्रकार डॉट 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 संचार में स्वर की आवाज़, शरीर की भाषा, चेहरे के भाव आदि शामिल होते हैं। तो देखिए, किस संचार में स्वर की आवाज़, शरीर की भाषा यानी बॉडी लैंग्वेज और चेहरे के भाव, जो चेहरे के एक्सप्रेशन है वो शामिल होते हैं, किस प्रकार के संचार में होते हैं? तो जो एक अशाब्दिक संचार है इसमें स्वर की आवाज़, शरीर की भाषा, बॉडी लैंग्वेज और चेहरे के भाव, यानी कि जो हमारे क्या हैं चेहरे के भाव होते हैं, इमोशंस होते हैं। ठीक, आप बीच बीच में जो आपका चेहरा बताता है, बहुत बार आप दुखी होते हैं तो आपके चेहरे से पता चल जाता है, खुश होते हैं आपके चेहरे से पता चल जाता है। तो ये सभी अशाब्दिक संचार के अंतर्गत आते हैं। इसी प्रकार जब प्रेषक यानी जो संदेश भेजने वाला होता है और प्राप्तकर्ता, संदेश को प्राप्त करने वाला होता है, के बीच की पृष्ठभूमि की समानता होती है, जैसे उम्र, भाषा, राष्ट्रीयता, धर्म, लिंग, तब इसे कैसा संदर्भ कहा जाता है? तो कहने का मतलब है जब भेजने वाला और प्राप्त करने के बीच दोनों में समानता होती है पृष्ठभूमि, यानी कि दोनों का बैकग्राउंड एक जैसा होता है, यानी कि उनकी उम्र लगभग एक जैसी है, भाषा एक जैसी है, राष्ट्रीयता एक जैसी है, धर्म एक जैसी है, उनका लिंग एक जैसा है, तब उस उसे कहा जाता है सांस्कृतिक, ठीक, उसे कहा जाता है सांस्कृतिक संदर्भ कहा जाता है। इसी प्रकार पत्र, ईमेल, टेलीफोन ये किसके उदाहरण हैं? ठीक, संदेश के हैं, प्रतिक्रिया के हैं, चैनल के हैं, एनकोडिंग के हैं। तो पत्र, ईमेल, टेलीफोन ये आते हैं चैनल के अंतर्गत। इसी प्रकार भाषण के विभिन्न भागों को समझने से झुकाव व्याकरण का आधार बनता है। तो कितने आधार बनते हैं? भाषण के विभिन्न भागों को समझने से झुकाव व्याकरण के कितने आधार बनते हैं? 5 बनते हैं, 8 बनते हैं, 6 बनते हैं, 7 बनते हैं। तो भाषण के विभिन्न भागों को समझने से झुकाव व्याकरण के 8 जो है आधार बनते हैं। तो 8 इसमें सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे। संचार डॉट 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 को मजबूत करता है और संबंध एक संगठन है। तो कहने का मतलब संचार किसको मजबूत करता है और किसका संबंध एक संगठन है। तो कहने का मतलब है नियोक्ता को मजबूत करता है और पिता संबंध एक संगठन है, तो ये तो होगा नहीं, गलत हो रहा है। नियोक्ता, संचार नियोक्ता को मजबूत करता है और नियोक्ता संबंध एक संगठन है, तो ये हो सकता है। तो ये माँ नियोक्ता ये तो हो नहीं सकते हैं, तो दूसरा आंसर इसमें सही होगा। क्या कह रहा है? संचार नियोक्ता को मजबूत करता है और नियोक्ता संबंध एक प्रकार का संगठन है। इसी प्रकार यह सबसे महत्वपूर्ण है कि किसी को दिन प्रतिदिन के मामलों में एक डॉट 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 वाक्य बनाने की आवश्यकता होती है। तो यह सबसे अधिक महत्वपूर्ण है कि किसी को दिन प्रतिदिन के मामलों में एक गलत, सही, गलत या रात, ठीक, वाक्य बनाने की आवश्यकता पड़ती है। तो सही वाक्य बनाने की आवश्यकता पड़ती है। ठीक, बढ़ते हैं आगे। ए डॉट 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 वे को किसी व्यक्ति, स्थान या चीज़ के नाम के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तो ये सिंपल सी संज्ञा की जो है परिभाषा के अंतर्गत आती है। व्यक्ति, स्थान या जो है चीज़ के नाम है, तो नाउन जिसे कहते हैं, संज्ञा जो है इसका आंसर होगा। बढ़ते हैं। होबेन के अनुसार संचार विचार या विचार का क्या है? तस्वीर है, ऑडियो है, मौखिक है और लिखा हुआ है। तो होबेन के अनुसार संचार विचार या विचार का मौखिक नाइट्रोचेंज है। बढ़ते हैं आगे। संचार डॉट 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 कौशल का एक हिस्सा है। तो संचार किस कौशल का हिस्सा है? मुलायम, कठिन, खुरदुरा या कम। तो जो संचार है वो नरम जिसे बोलते हैं, मुलायम जिसे कह रहे हैं, ठीक, उस कौशल का हिस्सा है। तो जैसे संचार है इसमें जो है सॉफ्ट कौशल होते हैं, हार्ड कौशल होते हैं, ठीक, इसमें जो है सॉफ्ट कौशल का एक हिस्सा है, यानी कि मुलायम कौशल का एक हिस्सा होता है संचार। इसी प्रकार एक बार संदेश को वांछित प्रारूप में एनकोड करने के बाद इसे डॉट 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 नामक माध्यम से स्थानांतरित किया जाता है। तो एक बार संदेश को अगर वांछित रूप से एनकोड करने के बाद इसे किस माध्यम से स्थानांतरित किया जाता है? चैनल के माध्यम से, माध्यम के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, मार्ग के माध्यम से। तो इसका सही आंसर है चैनल। तो एक बार संदेश को वांछित प्रारूप में एनकोड करने के बाद इसे चैनल नामक माध्यम से स्थानांतरित किया जाता है। इसी प्रकार जिन संज्ञाओं को महसूस, देखा या सुना नहीं जा सकता तो उन्हें क्या कहा जाता है? सामान्य कहा जाता है, उचित कहा जाता है, सार कहा जाता है, सामूहिक कहा जाता है। तो जिन संज्ञाओं को महसूस, देखा या सुना नहीं जा सकता उन्हें सार कहा जाता है। इसी प्रकार सूचना जो रिसीवर को हस्तांतरित की जाती है उनकी व्याख्या की जानी चाहिए। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? एनकोडिंग कहा जाता है, डिकोडिंग कहा जाता है, प्रारंभिक कहा जाता है, समापन कहा जाता है। तो ये तो होंगे नहीं, या एनकोडिंग कहा जाएगा या डिकोडिंग कहा जाएगा। तो ये कह रहा है कि सूचना जो रिसीवर को हस्तांतरित की जाती है, रिसीवर को भेजी जाती है, उसकी व्याख्या की जाती है डिकोडिंग के माध्यम से। ठीक, अगला प्रश्न है, सभी संचार घटनाओं में क्या होता है? संसाधन होता है, स्रोत होता है, प्रारंभ होता है, समाप्त होता है। तो स्रोत होता ही होता है, जहाँ से वो घटना शुरू हो रही तो स्रोत वहाँ पर होगा ही होगा। तो सभी संचार घटनाओं में एक स्रोत होता है। ताकत और हिंसा के व्यक्तित्व को डॉट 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 लिंग माना जाता है। ठीक है, जो ताकत और हिंसा को जो है ज़्यादा दिखाता है, मर्दाना, संज्ञा, सामान्य या नपुंसक। ठीक, तो ताकत और हिंसा के व्यक्तित्व को क्या माना जाता है? तो ये माना जाता है अपने आप में मर्दाना। ठीक, इसी प्रकार व्यक्तिवाचक संज्ञा हमेशा डॉट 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 अक्षरों से शुरू होती है। तो किससे शुरू होती है? दौड़ना, राजधानी, छोटा या संख्यात्मक। तो व्यक्तिवाचक संख्या इन दोनों में से मतलब इनमें से कौन है जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा? दौड़ना है, राजधानी है, छोटा है, संख्यात्मक है। तो राजधानी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, डॉट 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 के कारण संदेश का गलत अर्थ निकाला जा सकता है। किसके कारण संदेश का गलत अर्थ निकाला जा सकता है? बाधाओं के कारण, विकृतियों के कारण, डिस्ट्रैक्शन के कारण या शोर के कारण। तो जो बाधाएं होती हैं इनके कारण संदेश का गलत अर्थ निकाला जाता है। इसी प्रकार एक संज्ञा जो न तो नर और न ही मादा को प्रभावित करती है तो वो किस प्रकार का लिंग है? मर्दाना है, संज्ञा है, सामान्य, नपुंसक लिंग है। तो सही आंसर इसका नपुंसक लिंग। अगला प्रश्न है, डॉट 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 संज्ञाओं को पूंजीकरण की आवश्यकता तभी होती है जब वे वाक्य शुरू करते हैं या शीर्षक का हिस्सा होते हैं। तो कैसे होते हैं? सामान्य होते हैं, उचित होते हैं, सार होता है या सामूहिक होता है। तो सामान्य संज्ञाओं को पूंजीकरण की आवश्यकता तभी होती है जब वे वाक्य पूर्ण करते हैं या शीर्षक का हिस्सा होते हैं। इसी प्रकार जिन देशों को नामों से संदर्भित किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? जिन देशों को नामों से संदर्भित किया जाता है तो स्त्रीलिंग होगा उसमें, मर्दाना होगा, संज्ञा होगा, सामान्य होगा, नपुंसक लिंग होगा। तो जिन देशों के नामों को जिन देशों को नामों से संदर्भित किया जा सकता है, तो इसमें आंसर कोई भी नहीं, उसमें स्त्रीलिंग है, जो स्त्रीलिंग है उससे माना जाता है। जिन देशों के नामों से संदर्भित किया जाता है उन्हें स्त्रीलिंग भी माना जाता है। इसी प्रकार डॉट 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 का ईसाई चिन्ह धर्म और आध्यात्मिकता से संबंधित एक इशारा होता है। प्लस, ऋण, विभाजन या पारी, तो ये जो है क्या होता है, इसे क्रॉस होता है, जो क्रॉस होता है, ठीक है, यानी कि प्लस हम बोलेंगे, प्लस जैसा ही होता है, क्रॉस कहते हैं इसे, ठीक। तो ये जो है का ईसाई चिन्ह धर्म और आध्यात्मिकता से संबंधित एक इशारा होता है। मौखिक संचार में तत्काल डॉट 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 की संभावना होती है। तो अगर मौखिक संचार होता है तो एकदम से रिप्लाई आ जाता है, यानी कि प्रतिक्रिया आ जाती है, ठीक। जिस वातावरण में ट्रांसमीटर या रिसीवर है वह कैसा होना चाहिए? जटिल होना चाहिए, सक्षम होना चाहिए, पूरा होना चाहिए, अनुकूल होना चाहिए। तो जिस वातावरण में ट्रांसमीटर या रिसीवर है वह क्या होना चाहिए? सक्षम होना चाहिए। इसी प्रकार टीवी संकेतों के उपयोग किए जाने वाले ट्विन वायर फीडर की विशेषता प्रतिबाधा लगभग कितनी होती है? 1000 ओम होती है, 500 ओम होती है, 300 ओम होती है, 100 ओम होती है। टीवी संकेतों के लिए उपयोग किए जाने वाले ट्विन वायर फीडर की विशेषता होती है कि उसमें 300 ओम होते हैं। इसी प्रकार मौखिक संचार में वक्ता श्रोता के डॉट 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 का अवलोकन कर सकता है कि क्या उत्साहित किया जा रहा है, यानी कि मौखिक संचार में वक्ता श्रोता के किस किस चीज़ का अवलोकन कर सकता है कि वह क्या उत्साहित किया जा रहा है। प्रतिक्रिया है, जवाब है, अस्वीकार है, रीसेट है। तो प्रतिक्रिया जो है संचार है, तो सबसे बेहतर है कि संचार में हमेशा क्रिया प्रतिक्रिया होती रहती है। इसी प्रकार संज्ञाएं जो वाई में समाप्त होती हैं लेकिन वाई से पहले एक स्थिरांक होती हैं जो डॉट डॉट को छोड़कर और जोड़कर अपना बहुवचन बनाती है। तो ऐसी संज्ञाएं जो वाई में समाप्त होती हैं लेकिन वाई से पहले एक स्थिरांक होती हैं, किसको छोड़कर अपना बहुवचन बनाते हैं? तो वाई, तो वाई को छोड़कर ही वो अपना जो है बहुवचन बनाती है। तो वाई को हटा के उसमें क्या बनता है? बहुवचन बनता है। अपने संगठन के बाहर मौखिक प्रस्तुति में आपको सबसे पहले दर्शकों को अपने संगठन का एक क्या देना होगा? क्या देना होगा? फ्लैशबैक देना होगा, पार्श्वभूमि देना होगा, सामने का दृश्य, आगे का दृश्य। तो एक पार्श्वभूमि यानी कि पृष्ठभूमि आपको देनी होती है। किसमें? अपने संगठन के बाहर मौखिक प्रस्तुति में आपको सबसे पहले दर्शकों को अपने संगठन की पृष्ठभूमि के बारे में जानकारी देनी होती है। इसी प्रकार ए और एन लेख हैं, ये किस प्रकार के लेख हैं? ए और एन ये किस प्रकार के लेख हैं? निश्चित हैं, अनिश्चित हैं, विशिष्ट हैं, निर्दिष्ट हैं। तो ये अनिश्चितकालीन लेख हैं ए और एन। इसी प्रकार डॉट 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 का उपयोग ओवरहेड प्रोजेक्टर का उपयोग करने के लिए किया जाता है। किसका उपयोग जो है ओवरहेड प्रोजेक्टर के उपयोग करने के लिए किया जाता है? एसीटेट फिल्म पारदर्शी सीट का, कागज़ की चादरों का, पॉलीथीन सीट का या बटर पेपर का। तो एसीटेट फिल्म पारदर्शी सीट का उपयोग ओवरहेड प्रोजेक्टर का उपयोग करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। तो इस तरीके से 30 प्रश्न हमने विचार संप्रेषण और अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के विषय में पढ़े हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन जो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही मिलते हैं और वीडियो के साथ आपको जो है अभी 2-3 टॉपिक और बचे हुए हैं इसमें, तो मिलते हैं अपने नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।